नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लाल आंखों से सावधान, बच्चों में तेजी से फैल रहा कंजक्टिवाइटिस। राजधानी Ranchi में कंजक्टिवाइटिस आई फ्लू की समस्या से सबसे ज़्यादा बच्चे पीड़ित हो रहे हैं। स्कूल में एक बच्चे से यह संक्रमण कई बच्चों तक पहुंच जा रहा है। ऐसे में स्कूलों द्वारा सख्त निर्देश जारी किया जा रहा है कि अगर आपके बच्चे की आंख में जलन या लालिमा है तो स्कूल नहीं भेजें। इधर रिम्स और सदर अस्पताल सहित निजी नेत्र चिकित्सालयों में कंजक्टिवाइटिस से पीड़ित मरीजों की संख्या में अचानक बढ़ गई है। सोमवार को रिम्स के नेत्र विभाग के ओपीडी में सात बच्चों का इलाज किया गया। कई बच्चे स्कूल ड्रेस में ही परामर्श लेने पहुंच गए थे। बता दें, सदर अस्पताल के नेत्र चिकित्सालय डॉक्टर वात्सल्य ने बताया है कि कंजक्टिवाइटिस वायरस समस्या है जो तेजी से एक से दूसरे में फैलता है। बच्चे स्कूल में एक साथ ज़्यादा समय गुजारते हैं, वहीं पेन, पेंसिल और टिफिन बॉक्स का उपयोग एक दूसरे के साथ मिलकर करते हैं। यही कारण है कि बच्चों में तेजी से संक्रमण फैल रहा है। ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि तीन से चार दिन में यह बीमारी ठीक हो जाती है। कुछ में यह एक सप्ताह तक रहती है, लेकिन सावधानी और सतर्कता जरूरी है। बेरोजगार शारीरिक शिक्षकों का विधानसभा के बाहर धरना। Jharkhand शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षक शिक्षक संघ के बैनर तले छह सूत्री मांगों को लेकर Jharkhand के 24 जिलों के बेरोजगार शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षकों ने विधानसभा के बाहर दो दिवसीय धरना दिया। उनकी मुख्य मांगों में राज्य के एक सौ नवासी उत्क्रमिक माध्यमिक विद्यालय में शारीरिक शिक्षा का पद सृजन कर नियुक्ति प्रक्रिया में उन्हें शामिल किया जाए। राज्य के सभी स्तर के विद्यालयों के लिए शिक्षक नियुक्तियों में शारीरिक शिक्षा विषय को शामिल किया जाए। वहीं Jharkhand के सभी विश्वविद्यालयों एवं महाविद्यालयों में शारीरिक शिक्षा निदेशक, उप निदेशक शारीरिक शिक्षा, विभागाध्यक्ष शारीरिक शिक्षा एवं सहायक प्राध्यापक शारीरिक शिक्षा के पद सृजन एवं जे टेट की परीक्षा में शामिल शिक्षा के विषय को शामिल करना है। मानसून सत्र का तीसरा दिन, राज्य को सुखाड़ क्षेत्र घोषित करने की मांग। मानसून सत्र के तीसरे दिन Jharkhand विधानसभा की कार्यवाही शुरू होने से पहले भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने सदन के बाहर प्रदर्शन किया। विधायक राज्य में कम वर्षा होने की वजह से किसानों को हो रही परेशानी और अकाल क्षेत्र घोषित करने की मांग कर रहे थे। हाथों में तख्ती लेकर विधानसभा पोर्टिको में नारेबाजी कर रहे भाजपा विधायकों ने इस दौरान सरकार पर वादा खिलाफी करने का आरोप लगाया। विधायकों ने कहा है कि एक ओर जहां राज्य के किसान कम वर्षा होने की वजह से परेशान हैं और उनकी खेतों में बुआई नहीं हो रही, वहीं दूसरी ओर किसानों ने जो धान बेचा था उसकी राशि उन्हें अब तक नहीं मिली है। आज भी पैक्स में किसानों के धान यूं ही पड़े हुए हैं। थोड़ी बहुत राहत केंद्र सरकार के द्वारा जो दो हजार रुपये दिए जाते हैं उसे किसानों को मिल रहा है, मगर यह सरकार किसान के प्रति उदासीन है।
आई फ्लू को लेकर स्कूलों का नोटिस, लक्षण होने पर ना भेजे स्कूल। आई फ्लू इन्फेक्शन को लेकर कई स्कूलों ने नोटिस भी जारी कर दी है। इसके अलावा कई स्कूल प्रबंधन ने व्हाट्सएप ग्रुप में भी सूचना शेयर करने का काम कर रहे हैं कि अगर किसी बच्चे को कंजक्टिवाइटिस या फिर आंखों से जुड़ी किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन हुआ है तो उस बच्चे को जब तक वह पूरी तरह से संक्रमण से ठीक न हो जाए स्कूल ना भेजें। स्कूलों में इस वजह से बच्चों की उपस्थिति भी कम हो गई है। बता दें, आई फ्लू इन्फेक्शन से बचाव के उपाय भी हैं। इनमें अपने हाथों की थोड़ी थोड़ी समय पर हैंड वॉश से साफ करें, आंखों को बार बार न छुए, भीड़ वाली जगहों पर जाने से बचे, आंखों को हर दो घंटे में साफ ठंडे पानी से धोए, पीड़ित व्यक्ति के किसी भी तरह के कपड़े, तौलिया या बेड का प्रयोग न करें, संक्रमित व्यक्ति चश्मे का प्रयोग करें। पेशा नियमावली नहीं बनने पर अपनी ही सरकार पर बरसे लोबिन। Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के तीसरे दिन मंगलवार को विपक्ष के हंगामे के बीच पेशा कानून के सवाल पर लंबी बहस हुई। सत्ताधारी दल झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने खनन लीज से पहले ग्राम सभा नहीं किए जाने को लेकर सरकार को घेरा। वहीं सत्ता पक्ष के ही विधायक दीपक बिरुआ ने उनका साथ दिया। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ छियानवे में पेशा कानून बना। इस कानून में प्रावधान किया गया कि एक साल के अंदर राज्य सरकार इसकी नियमावली बना ले, नहीं बनाने पर अनुसूचित क्षेत्र में पेशा कानूनी स्वतः लागू माना जाएगा। उन्होंने सरकार और उच्च अधिकारी जिम्मेदार बताया और सदन में जवाब मांगा। वहीं सत्ताधारी झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने अपनी ही सरकार को कटघरे में खड़ा किया। उन्होंने कहा है कि जब राज्य में पेशा कानून को लेकर राज्य सरकार अब तक नियमावली बनाने की प्रक्रिया में ही है तो कैसे और किस नियम से ग्राम सभा की गई और लीज का आवंटन किया जा रहा है। रेल मंत्री से मिले रघुवर दास, Jharkhand के लिए मांगी गई नई ट्रेनें। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने नई दिल्ली में मंगलवार को रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मुलाकात कर Jharkhand में कई नई रेल गाड़ी चलाने का आग्रह किया। रघुवर के साथ dumka लोकसभा के सांसद सुनील सोलंकी रेल मंत्री से मिलने पहुंचे थे। रघुवर दास ने बताया कि रेल मंत्री से Ranchi टाटा भया कांड्रा रेल लाइन के सर्वे का काम हमारी सरकार के समय पूरा कर लिया गया था। इसके निर्माण कार्य को जल्द शुरू कराने का आग्रह किया गया है। Jharkhand को मिल सकती है एक और एयरपोर्ट की सौगात। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री एवं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने मंगलवार को नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इस अवसर पर उन्होंने Jharkhand में बढ़ते भ्रष्टाचार और बिगड़ती कानून व्यवस्था की स्थिति से अवगत कराया। इसके बाद दिल्ली में पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात की। उन्होंने बताया कि धालभूमगढ़ में बनने वाले एयरपोर्ट के लिए वन विभाग की आपत्तियां और अड़चनों को दूर कर लिया गया है। कुछ कानूनी अड़चने हैं, उन्हें दूर कर जल्द से जल्द एयरपोर्ट निर्माण का कार्य शुरू करने का आग्रह किया गया है।
Cm Hemant ने शिबू सोरेन को कर रखा है कैद, लोबिन का आरोप। अपनी ही सरकार के खिलाफ आग उगलने वाले बोरियो के झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर गुरुजी शिबू सोरेन को कैद करके रखने का बड़ा आरोप लगाया है। Jharkhand विधानसभा परिसर में मंगलवार को सदन की कार्यवाही में भाग लेने पहुँचे लोबिन हेम्ब्रम का तेवर बदला बदला हुआ था। सदन के अंदर और सदन के बाहर अपनी ही सरकार के खिलाफ लोबिन हेम्ब्रम मोर्चा खोले हुए नजर आए। सदन के अंदर पेशा को लेकर सरकार के द्वारा ड्रॉप पब्लिश किए जाने पर नाराजगी जताते हुए बोरियो विधायक ने इसे जनता को लॉलीपॉप देकर छलने का आरोप लगाया है। Cm Hemant के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करने वाला नोएडा से गिरफ्तार। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले एक युवक दीपक कुमार को Ranchi पुलिस ने नोएडा से गिरफ्तार किया है। जेएमएम जिला अध्यक्ष के द्वारा इस मामले को लेकर गोंदा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई लगातार जारी है। गढ़वा से एक यूट्यूबर को गिरफ्तार करने के बाद अब Ranchi पुलिस ने हेमंत सोरेन पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले दीपक कुमार नाम के युवक को नोएडा से गिरफ्तार किया है। दीपक कुमार ने 14 जुलाई को अपने ट्विटर हैंडल से मुख्यमंत्री के खिलाफ बेहद आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। सीएम के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग करने वाले दीपक कुमार के खिलाफ जेएमएम जिला अध्यक्ष मुश्ताक ने Ranchi के गोंदा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। बकाया वेतन को लेकर चार घंटे बंद रही राजधानी की कई 108 एम्बुलेंस। Jharkhand में चल रहे 108 एम्बुलेंस सेवा असमंजस की स्थिति में चल रही है, इसलिए लगभग तीन सौ सैंतीस एम्बुलेंस के चालक और उनके टेक्नीशियन को पिछले चार महीने से वेतन नहीं मिल पाया है। एम्बुलेंस चालक और टेक्नीशियन अपने बकाये वेतन और नए टेंडर प्रक्रिया में हो रही गड़बड़ी को लेकर मंगलवार को सुबह नौ बजे से लेकर लगभग एक बजे तक हड़ताल पर चले रहे। चार घंटे तक Ranchi की लगभग 30 में से 20 गाड़ियाँ बंद पड़ी रही। इस वजह से मरीजों को भी खासी परेशानी का सामना करना पड़ा। दरअसल पिछले दिनों स्वास्थ्य विभाग ने 108 एम्बुलेंस सेवा की जिम्मेदारी नई टेंडर प्रक्रिया के माध्यम से कंपनी को दे दी है। मणिपुर हिंसा को लेकर इंडिया गठबंधन का पूरे Jharkhand में प्रदर्शन। मणिपुर घटना को लेकर इंडिया गठबंधन ने पूरे Jharkhand में प्रदर्शन किया है। रामगढ़ में ब्लॉक परिसर से लेकर सुभाष चौक तक पैदल मार्च कर केंद्र की सरकार और मणिपुर सरकार के विरोध प्रदर्शन किया गया। इसके साथ ही उन्होंने मणिपुर सरकार को बर्खास्त करने की मांग की। कांग्रेस जिला अध्यक्ष मुन्ना पासवान ने कहा है कि डबल इंजन की सरकार में आदिवासियों पर हो रहे अत्याचार को रोकने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया जा रहा। वहीं जदयू के दुष्यंत पटेल ने कहा है कि मणिपुर हिंसा मामले में प्रधानमंत्री की चुप्पी बहुत कुछ कह रही है। प्रधानमंत्री को चुप नहीं रहना चाहिए। मणिपुर हिंसा मामले में उन्हें चुप्पी तोड़नी चाहिए। मणिपुर सरकार पर कार्रवाई करनी चाहिए।
धनबाद में बारिश के चलते दहशत में है भूमिगत आग प्रभावित क्षेत्र के लोग। धनबाद में पिछले दो दिनों में हुई तेज बारिश के कारण भूमिगत आग प्रभावित कोयला क्षेत्र के लोगों की चिंता बढ़ गई है। लोग दहशत में है। बारिश के कारण कई इलाकों में तेजी से गैस रिसाव हो रहा है। गोफ बनने और भूधंसन का भी खतरा है। कुछ दिन पूर्व ही गोफ में समा जाने से एक व्यक्ति की मौत हो गई है। इधर सुरक्षित पुनर्वास योजना का हाल यह है कि सिर्फ बैठकें हो रही है। अब तक झरिया मास्टर प्लान को स्वीकृति तक नहीं मिली है। बारिश के कारण भूमिगत आग से ज़्यादा खतरनाक हो चुके क्षेत्र के लोग ज़्यादा डरे हुए हैं। कुछ आग प्रभावित पाँच सौ पंचानवे साइट में इक्यासी अति खतरनाक क्षेत्र भी चिन्हित किए गए। सर्वे के अनुसार यहाँ लगभग चौदह हजार की आबादी है। वैसे सर्वे से इतर भी लोग रह रहे हैं। Jharkhand में भी शराब घोटाले की जांच में जुटी ईडी। छत्तीसगढ़ में 1200 करोड़ रुपए के शराब घोटाले मामले की जांच कर रही ईडी ने अब Jharkhand में भी शराब घोटाले की जांच शुरू कर दी है। ईडी ने ग्रेटर नोएडा के कासना थाना में होलोग्राम आपूर्ति करने वाली company Messrs Prism Holography Security Films Private Limited के प्रबंधक निदेशक विधु गुप्ता सहित पाँच नामजद के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कराई है। अन्य आरोपितों में छत्तीसगढ़ उत्पाद विभाग के विशेष सचिव अरुण पति त्रिपाठी, उत्पाद आयुक्त निरंजन दास, आयुक्त अनिल तुदेजा और अनवर ठेवर शामिल हैं। जैक के नए सचिव सच्चिदानंद दिवेंदु तिग्गा। Jharkhand सरकार ने राज्य शिक्षा सेवा के पदाधिकारी सच्चिदानंद दिवेंदु तिग्गा को Jharkhand अधिविद्य परिषद के सचिव के पद पर पदस्थापित किया है। तिग्गा वर्तमान में माध्यमिक शिक्षा निदेशालय में उप निदेशक के पद पर पदस्थापित थे। उनका स्थानांतरण किया है। राज्य शिक्षा सेवा के ही अधिकारी महीप कुमार सिंह के सेवानिवृत्ति होने के बाद सचिव का पद रिक्त था। इधर राज्य सरकार ने राज्य शिक्षा सेवा के एक अन्य पदाधिकारी का पदस्थापना तथा दो पदाधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार सौंपा है। इसके तहत प्रतीक्षारत नीरजा कुजूर को माध्यमिक शिक्षा में उप निदेशक के पद पर पदस्थापित किया गया है। Jharkhand में एमबीबीएस नामांकन के लिए राज्य मेधा सूची जारी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के सरकारी तथा निजी मेडिकल तथा बीडीएस कॉलेज में क्रमशः एमबीबीएस तथा बीडीएस में नामांकन के लिए राज्य मेधा सूची जारी कर दी है। नीट यूजी से तैयार इस राज्य मेधा सूची में पहले तीन स्थान पर छात्राओं ने अपना कब्जा जमाया है। Rakhi Kumari common merit list में पहले स्थान पर रही है, जिन्हें नीट यूजी में एक सौ उनचासवां स्थान मिला था। इसी तरह सुभागिनी दूसरे तथा आस्था अग्रवाल तीसरे स्थान पर रही है। इन्हें ऑल इंडिया रैंकिंग में क्रमशः चार सौ सड़सठ तथा चार सौ नब्बे रैंक प्राप्त हुआ था। पार्षद ने राज्य मेधा सूची के लिए आवेदन देने वाले तीस अभ्यर्थियों का आवेदन रद्द कर दिया है। इनमें से अधिसंख्य का कारण निर्धारित न्यूनतम अर्हता अंक नहीं होना बताया गया है।
हजारीबाग मुहर्रम के जुलूस में लहराए विवादित झंडा, दो गिरफ्तार। Jharkhand के हजारीबाग में मुहर्रम के दिन निकाले गए जुलूस में विवादित झंडे के लहराने को लेकर पुलिस ने दो युवक को गिरफ्तार कर केंद्रीय कारा हजारीबाग भेज दिया है। पुलिस ने राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम के तहत कार्रवाई की है। पकड़े गए युवक में फरहान व आदिल दोनों ताजपुर निवासी शामिल हैं। इस संबंध में जानकारी देते हुए थाना प्रभारी शंभुनंद ईश्वर ने बताया है कि मुहर्रम के दिन चांद तारे लगे हुए झंडे का वीडियो वायरल हुआ था। पटना और हावड़ा के बीच इसी माह शुरू हो सकती है वंदे भारत ट्रेन। Jharkhand के देवघर व आसपास के लोगों के लिए पटना व हावड़ा के बीच रेल सफर और भी अधिक आरामदेह होने जा रहा है। इसी माह से हावड़ा से पटना के बीच वंदे भारत ट्रेन सेवा शुरू हो सकती है। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने मंगलवार को ट्वीट कर जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि देवघर बाबा बैद्यनाथ की नगरी में आने वाले श्रद्धालुओं के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तोहफा दिया है। इसी माह प्रधानमंत्री पटना से हावड़ा के बीच चलने वाले वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर उसे शुरू करेंगे। सांसद ने इसके लिए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को बधाई दी है। तिलक महतो हत्याकांड में तीन गिरफ्तार। Jharkhand के सरायकेला आरआईटी थाना अंतर्गत 24 जुलाई को तिलक महतो की हत्या कर दी गई थी, जिसमें शहजाद आलम, संजय कुमार महतो व सारिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। उक्त जानकारी पुलिस अधीक्षक डॉक्टर विमल कुमार ने अपने कार्यालय कक्ष में संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए दी है। उन्होंने बताया है कि आरआईटी थाना अंतर्गत मृतक तिलक महतो की हत्या उसके ही घर के 500 मीटर की दूरी पर अज्ञात बदमाशों द्वारा गोली मारकर कर दी गई थी। इस मामले में एसडीपीओ हरविंद्र सिंह के नेतृत्व में टीम गठित कर अलग अलग जगहों में छापेमारी की गई और कुल पाँच लोगों के शामिल होने की जानकारी मिली है। अंतर्राष्ट्रीय पैरा थ्रोबॉल के खिलाड़ियों से मिले Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मंगलवार को Jharkhand विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में Jharkhand से चयनित अंतर्राष्ट्रीय पैरा थ्रोबॉल के खिलाड़ियों ने मुलाकात की। बताया कि मलेशिया में आयोजित पैरा थ्रोबॉल प्रतियोगिता में भारतीय टीम के पुरुष और महिला दोनों वर्गों ने स्वर्ण पदक जीता है। टीम के महिला वर्ग में Jharkhand से अनिता तिर्की, तारामणि लकड़ा, महिमा उरांव, प्रतिमा तिर्की एवं अंशुता टोपो शामिल थी। वहीं पुरुष वर्ग में मुकेश कंचन एवं सनोज महतो शामिल हैं। बता दें, मुख्यमंत्री से खिलाड़ियों ने कहा है कि प्रतियोगिता में Jharkhand से चयनित सभी खिलाड़ियों का प्रदर्शन शानदार रहा। मौके पर मुख्यमंत्री ने सभी खिलाड़ियों को शुभकामनाएं दी है। टेट पास पारा शिक्षक दूसरे दिन भी धरना पर। Jharkhand विधानसभा के समक्ष कुट्टे मैदान में Jharkhand राज्य टेट सफल समन्वय समिति के बैनर तले एक मांग वेतनमान को लेकर टेट पास पारा शिक्षक दूसरे दिन भी धरना पर रहे।
प्रमंडलवार प्रदर्शन के तहत मंगलवार का पलामू प्रमंडल के शिक्षक धरना पर बैठे थे। उनकी एक ही मांग है कि सहायक आचार्य नियुक्ति से पूर्व चौदह हजार बयालीस टेट पास सहायक अध्यापकों को वेतनमान दिया जाए। उनका कहना है कि राज्य के सहायक अध्यापक 20 वर्षों से लगातार अपनी सेवा देते आ रहे हैं। उनका कहना है कि पिछले दिनों कई उच्च स्तरीय कमेटी द्वारा टेट पास पारा शिक्षकों को सीधे वेतनमान देने की अनुशंसा की गई, परंतु अभी तक उन्हें वेतन से वंचित रखा गया है। धन्यवाद।